नमस्कार दर्शकों, मैं SureshShrimali आप सभी का grahon ka khel कार्यक्रम में श्राद्ध पक्ष और पितृ पक्ष से जुड़ी हुई विशेष जानकारी के कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के जो विषय है उसकी शुरुआत करने से पहले मैं एक पिक्चर की आपको याद दिला दूँ। बहुत समय पहले एक पिक्चर आई थी जिसका नाम था मिस्टर इंडिया। बहुत मशहूर पिक्चर हुई थी। उसमें एक प्रयोग किया गया था कि एक शख्स अपने हाथ पर एक ऐसा बेल्ट बाँध लेता है जिससे वह होता तो है पर दिखाई नहीं देता है। अब आप सोच रहे होंगे कि पितृ पक्ष और श्राद्ध पक्ष में मैं पिक्चर की बात क्यों कर रहा हूँ। वैसे ही हमारे जो पितृ हैं वो Invisible हेल्पर होते हैं। हमारे पितृ दिखते नहीं हैं पर हमारे साथ होते हैं। कभी-कभी जिंदगी में कुछ ऐसी घटनाएँ घट जाती है कि हमें लगता है आज तो चमत्कार हो गया। आप सड़क पार कर रहे हैं और अचानक तूफानी रफ्तार से आपके ठीक पास से एक गाड़ी निकल जाती है, आप बाल बाल बच जाते हैं। आप सावधान सतर्क होकर कार स्कूटर चला रहे हैं, लेकिन सामने से लापरवाही तरीके से चला रही, चली आ रही कोई गाड़ी, किसी बड़े वाहन ने आपको चपेट में ले लिया। टक्कर इतनी भीषण थी कि गाड़ी को देखते वक्त आदमी ये सोचे कि इसमें तो शायद ही कोई बचा होगा, पर आप देखेंगे कि आपको खरोंच तक नहीं आई। कई लोगों के साथ ऐसा बहुत बार हुआ है। हो सकता है कि आपके साथ, आपके परिवार के साथ भी ऐसा कोई चमत्कार हुआ हो। दरअसल ऐसी घड़ी में हमारे Invisible हेल्पर हमारी सहायता करते हैं। विश्वास कीजिए, यह अद्भुत, रहस्यमय, अदृश्य और आश्चर्यजनक सच है कि दिवंगत और पूर्वज यानी हमारे पितृ अपने परिवार के लोगों को संकटों, घटनाओं, दुर्घटनाओं के प्रति सावधान करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं और हमारी रक्षा भी करते हैं। <clears throat> यहां पर एक बात और कहना चाहता हूं, जो पितरों से जुड़ी हुई तो नहीं है, लेकिन एक Invisible हेल्पर से, हेल्पर के नाम से जरूर जुड़ी हुई है। मुझे पिछले साल सिक्किम जाने का मौका मिला, जहां पर नाथुला, जो कि हिंदुस्तान और तिब्बत का बॉर्डर है, कुछ लोग उसे चाइनीज बॉर्डर भी कहते हैं, जबकि चाइना ने तिब्बत को अपने कंट्रोल में ले लिया था, इसलिए तिब्बत बॉर्डर है। वहां पर बाबा हरभजन सिंह, आप जरूर इसे इंटरनेट पर आज इस कहानी को नोट करिएगा। उनकी मृत्यु हो चुकी थी और उनके ऊपर कुछ मलबा गिर गया था, बर्फ गिर गई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने सपने बनाकर, सपने में अपने भाइयों को, अपने दोस्तों को, अपने फौजी भाइयों को यह बताया कि मैं कहां पर हूं, और वहां से उनकी डेड बॉडी निकल गई। जब भी दुश्मन हमला करता तो वह Invisible हेल्पर बनकर हमारे देश की, हमारी सेना की रक्षा करते थे। आप इस इंटरनेट पर चेक कर सकते हैं, आपको आइडिया लग जाएगा, रोंगटे खड़े हो जाएँगे आपके। वो Invisible हेल्पर होते हैं और यही Invisible हेल्पर को हम नहीं जानते हैं, लेकिन वे हमें जानते हैं, क्योंकि वे ही तो हमारे पितृ हैं। पृथ्वी पर अपने देहधारी बंधु बांधवों पर दृष्टि रखते, अदेह पितृ जो श्राद्ध कर्म से संतुष्ट हैं, अपनी संतान के धर्माचरण, सदकर्म, पुण्य, व्रत आदि से प्रसन्न होते हैं तो वे स्नेह कृपा और उस स्नेह कृपा भाव के साथ सदैव सहायता को तैयार और तत्पर रहते हैं। दिव्य आत्माएँ भी सुरक्षा कवच बनकर हमारी सहायता करती है। हमारे आसपास इन Invisible Helper की उपस्थिति रहस्यमय है। हाँ, अगर पूर्ण श्रद्धा, विधि विधान और श्रद्धा से किया गया कर्म, पिंडदान, तर्पण, श्राद्ध आदि किए जाएँ तो अंतर मन से स्मरण अगर उनको कर लिया जाए तो पितृ सामने आकर बात भी करते हैं। ऐसा एक नहीं, हज़ारों घटनाएँ शास्त्रों में और आज भी मौजूद है। आज भी लोग गाँव में अपने पितरों से बात करते हैं। अब आजकल के इस दौर में बहुत सारे लोग इन बातों को सच नहीं मानते हैं, क्योंकि और झूठ मानने का आपके पास कोई ठोस कारण नहीं है, क्योंकि आपने कभी ऐसा अपनाया नहीं है, ऐसा कुछ आपने पता नहीं लगाया है। इसलिए आजकल के दौर में विश्व में हर 40 सेकंड में एक व्यक्ति आत्महत्या कर रहा है, क्योंकि पितृ लोगों को श्रद्धा के काम को लोग नहीं मानते हैं। बहुत सारे लोग तो आजकल मांग में सिंदूर भरना महिलाओं के लिए, मंगलसूत्र पहनना और घर की बातों को तकियानुसी बातें मान लेते हैं। अगर आप अपने शुभ कार्यों में अपने पूर्वजों और पितरों को याद कर लें तो आप देखिएगा आपकी जिंदगी स्वर्ग जैसी बन जाएगी, कहीं और चिंता करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने अपना काम पूरा किया है। हर वह जानकारी जो आपके लिए जानना, समझना, अपनाना जरूरी है, मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से लेकर आता रहूँगा। आपके पितृ आप पर प्रसन्न रहें, ईश्वर की कृपा पर बने रहे, इसी उम्मीद विश्वास के साथ अपनी जुबान को विराम देना चाहता हूँ। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।